भारत के सबसे रोमांचक गेमिंग प्लेटफॉर्म WinZO पर हैं 70 से भी ज्यादा गेम्स। तो खेलो अपने मनपसंद गेम्स और रोज जीतो करोड़ों के इनाम। Download now from WinzoGames dot com.
Game में वित्तीय जोखिम शामिल है और इसकी आदत लग सकती है। जिम्मेदारी और अपनी जोखिम पर खेलें।
और लेकिन ये जो नोटिस उन्होंने इशू किया वो एक जैसी नोटिस इशू किया है। उस नोटिस में जैसे कोई जज लिखता है सुनवाई की तिथि है, अलग-अलग डेटों पे अलग-अलग समय पे सुनवाई तिथि उन्होंने किया। अब जैसे टीडी गर्ल्स गोमती नगर में हमारा एक विद्यालय है, वो टीडी गर्ल्स विद्यालय को उन्होंने केंद्र बना दिया है। कोविड के बाद में न तो उस विद्यालय की जांच की।
सीएम को आप देख सकते हैं, लेटर हमने आपको आज तक पर दिखा रहे हैं, दोनों लेटर आज तक के पास हैं। किस तरह से सीएम को भी 10 तारीख को, 10 मार्च को डेट ओवर लिखी है। यूपी बोर्ड के एग्जाम्स आने वाले हैं, उसको लेकर उत्तर प्रदेश तैयारियां कर रहा है, पर ऐसा लगता है कि राजधानी लखनऊ ही तैयार नहीं है। उत्तर प्रदेश में के लखनऊ में कुल 299 स्कूल्स को एक शो कॉज नोटिस जारी करा गया है, जिसमें बताया गया है उनकी मान्यता रद्द करने की बात कही गई है। उसमें, उस नोटिस में खामियां बताई गई हैं स्कूल्स की। आज तक के एक्सेस में वो नोटिस है, ये वही शो कॉज नोटिस है, आप आज तक पर देख पा रहे हैं जो जारी करा गया है। आप इसमें तारीख देख पा रहे हैं ऊपर 20 नवंबर 2021 की है और ये ए के डी पब्लिक school को इशू करा गया है, जहां पर इस वक्त मैं मौजूद हूं लखनऊ के आलमबाग में। और आप यहां पर देख सकते हैं इसमें पर देखने वाली, समझने वाली बात इस नोटिस में ये है कि कुल 299 स्कूल्स को जो ये नोटिस जारी करा गया है, उन सभी नोटिस में सेम रीज़न लिखा गया है। और school वालों का कहना है कि पड़ताल करने शिक्षा विभाग से कोई अधिकारी नहीं आया और सिर्फ शो कॉज नोटिस जारी कर दिया गया है। एक बात गौरतलब करने वाली और है कि जो प्रेजेंट होने का टाइम दिया है, यानी कि जो डेट दी है जब इनको सुनवाई इस नोटिस की होनी है, वो हर school को अलग-अलग दी है, जो कई सवाल उठाती है। और बावजूद इसके सबसे इंपॉर्टेंट एंगल जो आता है वो ये आता है कि जिन स्कूल्स को शो कॉज नोटिस जारी करा गया शिक्षा विभाग की तरफ से, उन्हीं स्कूल्स को शिक्षा विभाग ने यूपी बोर्ड के एग्जाम्स के लिए एग्जाम सेंटर बना दिया है। इस सब चीज़ों पर ज़्यादा बात करने के लिए मेरे साथ school प्रबंधक हैं आनंद द्विवेदी जी मौजूद हैं। ये कई स्कूल्स इनके अंडर आते हैं, लगभग 580 स्कूल्स इनके अंडर आते हैं। ये लेटर आनंद जी मैं देख पा रहा हूँ जो इशू हुआ है आपके school को, जहाँ पर मैं इस वक्त मौजूद हूँ। क्या है ये लेटर और क्या इसमें आप, आप लोगों को क्या हिदायत दिया गया है?
मैं सोवित पोषित विद्यालय प्रबंधक एसोसिएशन उत्तर प्रदेश में संचालित करता हूँ।
जी जी।
उसके तहत अभी पूर्व में 20 तारीख को संयुक्त शिक्षा निदेशक के यहाँ से एक पत्र जारी होता है। उस पत्र में कहा जाता है कि आपके 299 विद्यालय जो सेक्शन नाइन फोर में मान्यता मिली थी, विशेष प्रतिबंधों में वो मान्यता मिली थी, ये पूर्ववर्ती सरकार जो भारतीय जनता पार्टी की थी, नेपाल सिंह जी द्वारा प्रदत्त मान्यताएँ सारी हैं। और लेकिन ये जो नोटिस उन्होंने इशू किया, वो एक जैसी नोटिस इशू किया है। उस नोटिस में जैसे कोई जज लिखता है सुनवाई की तिथि है, अलग अलग डेटों पे अलग अलग समय पे सुनवाई तिथि उन्होंने किया। जबकि पूर्व में कभी भी जिला विद्यालय निरीक्षक के माध्यम से कोई व्यक्ति यहाँ पर उपलब्ध नहीं हुआ है जांच के लिए, नोटिस जरूर आई है,
जांच के लिए कोई उपलब्ध नहीं हुआ है तब भी नोटिस थमा दी गई है।
नोटिस थमा दी गई जो, लेकिन वो पत्र के माध्यम से।
नहीं तो पत्र में क्या क्या लिखा है, क्या खामी है आपके school में?
पत्र में ये लिखा गया है कि जिला विद्यालय निरीक्षक के माध्यम से जो उनको आख्या दी गई है संयुक्त शिक्षा निदेशक को, उसमें कमियां हैं, परंतु हम लोगों ने एसोसिएशन की तरफ से जब कमियां पूछी तब उन्होंने कहा नहीं, वही पत्र हमको दे दिया जाए। तो ये अधिकारियों की इस समय इतनी निरंकुशता है कि हम लोग विद्यालय वाले,
नहीं, पर सारे सारे विद्यालयों में एक ही कमी कैसे हो सकती है?
तो ये, ये सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह है। ये अधिकारियों के लिए सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह है कि जबकि मैं मानता हूँ कि मैक्सिमम विद्यालयों ने अपने मानक पूर्ण पूर्ण कर लिए हैं। जिन विद्यालयों ने मानक पूर्ण किए हैं उसको बाकायदा जिला विद्यालय निरीक्षक कार्यालय में पूर्व में भेजा जा चुका है। और मैंने अभी 21 तारीख को जो बैठक किया हुआ है उसमें मैंने सबसे बोला हुआ है कि जो आपने पूर्व में भेजा है उसको आप भेज दीजिए, जिससे कि संयुक्त शिक्षा निदेशक संतुष्ट हो जाएं उससे। इसके लिए मैं मानता हूँ कि प्रशासन को इसकी खबर नहीं है, परंतु ये जो जितने अधिकारी हैं वो इतना निरंकुश हैं कि हम विद्यालय वाले कोविड से जैसे ही
नहीं, अब तो आपको नोटिस वोटिस आखिरी जारी कर दिया है मान्यता रद्द करने के लिए। अगर इसको ता, इस तारीख को पेश नहीं होंगे तो मान्यता आपके school की रद्द हो जाएगी। तो जो बच्चे पढ़ते हैं, जैसे आप लोग कर रहे हैं, मैं देख रहा था अभी बाहर, तो कैसे चीज़ें होंगी? कुछ आप लोग कर रहे हैं इसको लेकर?
अब अंतिम तिथि इन्होंने घोषित किया है। अब उसके लिए हम लोगों ने एक तैयारी ये की है कि जैसे इन लोगों ने केंद्र बना दिए हैं जिनको नोटिस दिया है। अब जैसे टीडी गर्ल्स गोमती नगर में हमारा एक विद्यालय है, वो टीडी गर्ल्स विद्यालय को उन्होंने केंद्र बना दिया है। कोविड के बाद में न तो उस विद्यालय की जांच की, उन्होंने सेंटर के लिए मना किया।
मैं सवाल इसी पर आ रहा हूँ कि जिन विद्यालयों का नोटिस जारी कर दिया इन्होंने, मान्यता रद्द कर दी, तो उनको ही यूपी बोर्ड का सेंटर बना दिया है।
जी,
एक तरफ आप ये कह रहे हैं कि शिक्षा विभाग कह रहा है कि ये कमियां हैं और दूसरी तरफ उनको ही सेक्शन बना देना, क्या मतलब है इनसे?
उनको, उनको यदि इन्होंने बना दिया है, केंद्र बना दिया है, और तो ये बिना जांच कैसे बना दिया? यदि मानक पूरे नहीं हैं तो कैसे इन्होंने केंद्र बना दिया है? मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ऐसे कम से कम हमारे लखनऊ के अंदर ऐसे विद्यालय हैं वित्त विहीन के, जिनको सैकड़ों प्रतियोगी परीक्षाएं कराते हैं, चाहे वो आईएएस की हो, चाहे वो पीसीएस की हो, चाहे वो बड़ी बड़ी प्रतियोगी परीक्षाएं हो, उसको भी केंद्र बनाया जाता है। तो ऐसे समय में आपको जाँच करने की आवश्यकता थी। जाँच में जो कमियाँ होती उन कमियों को बिंदुवार लिख करके भेज।
आपने सीएम को कोई पत्र भी लिखा है इसको लेकर?
हाँ, मैं, मैं, मैंने उत्तर प्रदेश सरकार के मुख्यमंत्री जी को मैंने पत्र लिखा हुआ है और मैंने इसमें कहा भी था, मैंने ये जारी किया लिखा था 10 मार्च को 2021 को मैंने लिखा था पहले पूर्व में भी कि ऐसी ऐसी दिक्कतें हम लोगों के साथ आ रही हैं। इनमें C B S E, I C S E में जैसे भूमि को लीज पे दिया जाता है, ऐसे ही सरकार को चाहिए कि हम लोगों को भी लीज पर मान्यता दे। दूसरा मैं विषय कहना चाहता हूँ, जैसे 3 वर्ष में लोग कहीं जॉब करते हैं, तीस, तीन वर्ष में उनको एक नियमित कर दिया जाता है, परंतु हम लोग बीस बीस बाईस बाईस पच्चीस पच्चीस साल से
हम्म। नहीं, ये सवाल उठता है और सीएम को आप देख सकते हैं, लेटर हमने आपको आज तक पर दिखा रहे हैं, दोनों लेटर आज तक के पास हैं।
किस तरह से सीएम को भी 10 तारीख को 10 मार्च को डेट ऊपर लिखी है ये लेटर के, हालांकि अभी इनको कोई जवाब सीएम के ऑफिस की तरफ से नहीं आया है, पर लेटर जारी करा गया है। और शोकॉज नोटिस जो मैंने आपको पहले दिखाया, ये कई सवाल खड़े करता है। एक तरफ आप 299 स्कूल्स की मान्यता रद्द करते हैं और दूसरी तरफ आप उनको यूपी बोर्ड का एग्जाम सेंटर बना देते हैं। सवाल शिक्षा विभाग से, सवाल uttar pradesh की सरकार से है कि जिन स्कूल्स की मान्यता रद्द करने के लिए नोटिस जारी करा जाता है उन स्कूल्स को एग्जाम सेंटर कैसे बना दिया जाता है। कौन वो अधिकारी हैं जो बिना ग्राउंड पर आए आख्या रिपोर्ट ऊपर के उच्च अधिकारियों को सौंप रहे हैं? क्या इसमें कुछ गड़बड़ झाला है? अलग-अलग डेट्स पर प्रेजेंट करवाना भी एक सवाल है। कई सवाल हैं जिसका जवाब शायद शिक्षा विभाग को अब देना पड़ेगा, क्योंकि ये मसला अब दिन पर दिन गरमाता जा रहा है और यूपी बोर्ड के एग्जामिनेशन होने में लगभग एक महीने का समय रह गया है। तो अब देखना है कि उन स्कूल्स की कंडीशन बेटर करी जाती है या फिर एग्जाम सेंटर बने रहना दिया जाता है। कैमरा पर्सन संजय के साथ समर श्रीवास्तव।